दोस्तों आज बात करने वाले 30 क्रॉस 20 हाउस प्लान की जैसा कि आप स्कीन पर देख रहे होंगे इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं और जो की बहुत कम 600 स्कॉार फिट में मात एक घर बना है अगर आप सिटी में विलॉंग करते हैं तब भी आप एक घर बनवा सकते हैं या ग्रामील शेतर में रहते हैं तब भी आप इस घर को डिजाइन करा सकते हैं आप को देखने को मिल रहा होगा बेतरी से घर है चुटा है ज्यादा चीजेशी यहां पर मैंने क्रिए नहीं किये रेलिंग की बात करें या फ्रेंट डेलेवेशन की बात करें तो सभी चीज़े आपको बेतरी निशे देखने को मिलती है तो 30 by 20 feet में ये मकान बना हुआ है 30 feet इसके जो front है 30 feet रखीष चोड़ाई है लंबाई की बात करें तो 20 feet है 3 side closed आप देख रहे हैं 4 तरफ घर वगारा कुछ बने होंगे आपके तो ये पूरा model जो है 30 by 20 का मैं डिसक्स करूँगा इसके लिए आप बने इस video लगातार और अगर आपने अभी तक स्माल आउस प्लान को सब्क्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें सब्सक्राइब कर दें जिससे आने वाले सब्सक्राइब आप लगातार देख सके तो जो 30 by 20 का प्लान नहीं से डिसक्स करने के लिए सबसे पहले मैं आपको फ्रेंट टेलिवेशन जूम करके दिखाता हूँ जिससे आपको इसका रियलिस्टिक वी देखने को मिले जो मैंने वाल पे फ्रेंट वाल आपको ये देख पा रहे होंगे तो ये तो फ्रेंट एक वेट्डूम है जिसका डिजाइन था ही है इसके बाद इस्टियर्स है ये जहां से आप उपर चड़ेंगे इधर एक बारंदर डायब का आपको देखने को मिलता है इसमें मैंने ये रेलिंग डिजाइन किये ये आपका एक पिलर है जिस सपोर्ट आपके मकान को दे रहा है तो इसमें ग्राउन फ्रोर के अगर हम बात करें तो ये इसका ग्राउन फ्रोर है यहां से श्टियर्स से चड़ेंगे और ये आपकी बीम है जो आप डिजाइनिंग के परपस से देख पा रहे हैं ये भी बीम है को डिजाइनिंग के परपस आप जैसे जाते हैं अंदर आपको एक बारंदा मिलता है और आप देखीगा टॉप अगर हम देखें तो इधर से इस बारंदे से जो पहला गेट है इसको मैंने इंट्री दी है आप बारंदे इसे पहले वाले जो गेस डूम समझ लिए आप से बेड़्दूम समझ लिए कोई भी समझ लिए इसमें आपह सिर्फ बारंदे से इंट्री मिलती है और अंदर से इंट्री नहीं है इसके बाद आपको अगर अंदर जाना है तो ये में डोर है और उसके साड में एक ventilation के लिए window दिया है और ये इस साड एक kitchen बनाया है जो मैंने ventilation के लिए एक यहाँ पर window दिया है और इस साड से आपका डोर दिया है तो ये आपका kitchen एरिया हो गया चोटा सा उसके पीछे लेटेंड बात मैंने command करके create किया है और यहां से stairs है जो कि आप turn चड़ना स्टार्ट करेंगे और turn होकर आप उपर पहुंच जाएंगे तो ये portion हो गया लेटेंड बात kitchen stairs और चोटा सा तो 30 by 20 feet में एक side दो bedroom मिलते हैं एक first और second इसके बाद इस side latent bath, kitchen, stairs, hall और यह बारन्दा देखने को मिल जाता है 30 by 20 feet में 600 square feet जो एरिया आपका बनता है तो ये तो ground floor की बात हो गई जो आपने देखा आप देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके जाएंगे अब हम बात करते हैं क floor की तो first floor पर मैंने एक खासा कुछ design नहीं किया है चारो तरफ साड़े तीन फिट का boundary और front में railing और grill का इस्तमाल करके बेतरीन चालुक आपका design करके दिया है या आपका देखे railing का जो design है या glass का यूज किया है ये भी railing है ये grill मैंने यूज किया है तो 30 by 20 feet में एक छोट अचाशा घर है कम लागत में आप घर बनवाना चाहते हैं तो आप इसे प्रफर कर सकते हैं आइडिया भी अच्छा वो फ्रेंट केलिवेशन वागारा भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा यही पूरा model था 30 by 20 में कैसा लगा जरूर बताएं सासा video glass या जरूर कर दें क कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप इसका estimate cost find out करना चाहते हैं कि घर को बनवाने में कितना पैसा लगेगा तो उसके लिए हमारे play store पर जाएंगे वहां से एक small house plan application है जो कि हमारा ही उसे आप डाउनलूड कर लें वो overall material बता देगा कितना material इसमें ल